सबको जय मसीह की। मेरा नाम चीना है, मैं चंडीगढ़ शहर से बिलोंग करती हूँ। मैं आप प्रभु का और आप सब लोगों का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि मुझे आज अपनी गवाही को आपसे बांटने का मौका मिला। जैसे कि और व्यक्तियों की तरह मैं भी एक आम इंसान की तरह जो हर कोई करता आ रहा है, जैसे मेरे पूर्वजों ने मुझे जो सिखाया करना, मैं एक बहुत धार्मिक प्रवृत्ति की लड़की थी, बहुत ज़्यादा मंदिरों में, गुरुद्वारों में, मस्जिदों में जाती थी, क्योंकि मैं शुरू से ही मेरी ऐसा नेचर है कि मैं बहुत ज़्यादा धार्मिक थी, सब भगवानों को पूजती थी, मेरे अंदर सबके लिए एक ही प्रकार की श्रद्धा थी। पर क्या हो रहा था, कहीं ना कहीं छोटे होते से ही मेरे मन में एक चीज़ थी, जब मैं मंदिर जाती थी, मैं गुरुद्वारे जाती थी, मैं मस्जिद जाती थी, मैं कहती थी कि मुझे बनाने वाला कौन है, कि अगर मैं एक के आगे जोत जलाऊंगी या कुछ करूंगी तो दूसरा मुझसे नाराज़ तो नहीं हो जाएगा। बट ये क्वेश्चन मेरे मन के अंदर शुरू से ही था। तो मैं हमेशा से ही ये सोचती थी कि मैं क्या करती थी, जब मैं मंदिर जाती थी मुझे दो-दो घंटे लग जाते थे, मैं सबके सामने एक-एक जोत जलानी, एक-एक धूप करनी, मतलब मैं सबके साथ, मतलब फिर मैं गुरुद्वारे भी जाती थी, मस्जिद भी जाती थी, सब कुछ करती हूँ जो आम लोग करते थे। फिर एक दिन मेरे जीवन में एक बहुत बड़ा चेंज आया, मतलब एक बहुत बड़ा पड़ाव आया कि मैं जैसे जैसे ये सब करती जा रही थी, मैं दिन प्रतिदिन और दुखी होती जा रही थी। मैं अंदर से, मैं एक सच्ची शांति के लिए जाती थी, क्योंकि मुझे लगता था कि मेरे बनाने वाले वो एक जैसे जब हम पैदा होते तो हमारे मन में पैदा होते ही इस बात की एक लालसा होती है कि हमें किसने बनाया है, हम मतलब जो हमें हमारे माता पिता ने, हमारे पेरेंट्स ने हमें सिखाया कि हम जो वो ही करते आते हैं, जो हमारे पीछे पूर्वज या हमारे माता पिता जो करते आ रहे हैं, हम वही फॉलो करते हैं, हमें लगता है कि वो ही है। पर कहीं ना कहीं जैसे हम स्कूल में हमें सिखाते थे कि गॉड इज़ वन, तो वो गॉड को मैं ढूंढना चाहती थी जिसके लिए मेरी टीचर ने मुझे बताया था God is one, God is one, परमेश्वर एक है। तो उस परमेश्वर के लिए मेरे मन में हमेशा से खोज थी और मैं सबके लिए सब कुछ करती थी जैसे सब करते हैं। तो एक दिन क्या हुआ, मेरे जीवन में ऐसे ही बहुत सी तकलीफ़ें आई, बढ़ती जा रही थी, फैमिली की प्रॉब्लम्स, बहुत सारी प्रॉब्लम मेरी लाइफ में, मेरी फैमिली में होती जा रही थी। एक दिन मैं ऐसे ही, मेरे मदर को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई, तो उनके लिए हमने सोचा कि डॉक्टर के पास दिखाया हमने उन्हें। डॉक्टर को जब जाके दिखाया, उनको हार्ट से रिलेटेड अरोटा की एक प्रॉब्लम थी जो बहुत ही सीरियस मतलब प्रॉब्लम थी, जिसके लिए मतलब मैं सोच रही, मैं बहुत ज़्यादा टूट चुकी थी। मैंने कहा कि कौन है इस दुनिया को बनाने वाला, मैं सब कुछ कर रही हूँ, मैं सब तरीके के उपवास रख रही हूँ, कितना कुछ मैंने कर लिया, सब कुछ करके देख लिया, मंदिर गई, मस्जिद गई, सब कुछ मैंने बोला। मैं कहा कौन है इस दुनिया को बनाने वाला, कहीं तो होएगा। मतलब मैं इतने चालीसे, मुझे सब कुछ याद था, सब कुछ जुबानी याद, हर तरह का चालीसा, हर तरह का मंत्र, हर तरह की बातें, मैं जो करना चाहती थी मैंने अपनी ज़िंदगी में करा। यही नहीं, एक मेरे मदर की प्रॉब्लम थी, मेरी खुद की कुछ फैमिली में प्रॉब्लम थी, मैं बहुत ज़्यादा अशांत रहती थी, मेरे मन में शांति नहीं थी, मेरे ऐसी बहुत सी बातें मतलब जो दुनिया में होती है। तो मैंने एक दिन बोला, मैं कहा कि अब मेरी मम्मी को बचाने वाला कौन है? क्योंकि मैं मम्मी को जैसे डॉक्टर के पास लेकर गई, डॉक्टर ने बोला कि आ, मतलब कि आपको इनकी सर्जरी की ज़रूरत पड़ेगी। आज से दस साल पहले की बात है। इनकी मतलब <clears throat> दस साल पहले डॉक्टर ने सर्जरी के लिए बोल दिया था। तो उस टाइम हमें उन्होंने बोला कि अभी आप कुछ टाइम रुकते हो, फिर थोड़े टाइम के बाद क्या कहते हैं वो बोले कि नहीं, अब मतलब इनको सर्जरी की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी, तो आप सर्जरी के लिए मन बना लो और तैयार कर लो। ये बात है 2016 में। तो उस टाइम मैं बहुत टूट गई क्योंकि उस बीमारी का कोई इलाज नहीं, कोई दवाई नहीं। डॉक्टर कह रहे बस इसका इलाज सर्जरी है और सर्जरी बहुत हाई रिस्क वाली सर्जरी है जो डॉक्टर बता रहे थे। जैसे मेरे मदर की एज भी मतलब सिक्सटी से अबव थी, तो हमारे लिए बहुत मुश्किल था कि उनका इस एज में हम ऑपरेशन करवाए, क्योंकि उनको और भी ज़्यादा बाकी भी कुछ एक प्रॉब्लम्स थी जिसकी वजह से हम सर्जरी के लिए नहीं जा सकते थे। तो काफ़ी बॉडी में मतलब वीक थे, मतलब चलने फिरने में कमज़ोर थे। तो हमने ऐसे मतलब बहुत दुखी हो गए। फिर हम एक जैसे जाते हैं, एक पंडित के पास गए, उसने बोला कि आपके मम्मी के तो बस पाँच छः दिन है, मतलब निकाल लो, थोड़े दिन की आपकी मम्मी है। मैं बहुत रोई आके घर में आके, मैंने बोला, मैं कहा कौन है इस दुनिया को बनाने वाला, मैं कहा कोई भी सच्चा भगवान को जानता हो। फिर मैंने अपने पापा को बोला, मैं कहा आप पापा आपके पास कोई ऐसा कोई आए जो आप तो मतलब इतने सोशल हो, मैं सोशल नहीं हूँ, आप ढूंढो जो इस दुनिया को बनाने वाला हो, मतलब भगवान को ढूंढो कि जो मेरी मम्मी को ठीक कर दे। <clears throat> उसके बाद से मैंने मंदिर सब कुछ बंद कर दिया, जितनी भी मैं धार्मिक पाठ पूजा करती थी उस दिन मैंने ये कह के उसके बाद बंद कर दिया, क्योंकि मेरा विश्वास उठ गया था उन सब देवी देवताओं पे, वो मस्जिदों में, वो मकबरों में, वो सब कुछ मेरा विश्वास उठ गया। मैंने सुखमनी साहब जो भी मैं पढ़ती थी मैंने सब कुछ करना बंद कर दिया। मेरा बिल्कुल मन नहीं करता था, एक क्वेश्चन मार्क लग गया कि ये भगवान नहीं हो सकते, ये भगवान नहीं हो सकते। उसके बाद क्या कहते, मैं एक दिन ऐसे ही बैठी हुई, मैंने बोला, मैंने कहा क्या करूँ मैं, क्या पढ़ूँ, क्योंकि वो पढ़ती थी उससे कुछ टाइम के लिए शांति मिलती थी, पर फिर भी एक खालीपन सा रहता था। फिर मैंने एक पीके मूवी का एक सॉन्ग आता था, बस सिर्फ मैं वो एक सॉन्ग लगाती थी कि भगवान है कहाँ रे तू। उसमें वो भी भगवान को ढूंढ रहा होता है क्योंकि उसका कोई चीज़ गुम हो जाती है, वो दूसरे प्लेनेट से आया होता है, तो सब उसे कहते हैं कि ये भगवान ही दे सकता है। तो ऐसी की तो वो भी और भगवान को ढूंढ रहा था। वो कहता मैं मंदिर गया, मस्जिद गया, मकबर गया, पर मुझे कहीं भी तू नहीं मिला। तो मेरी भी स्थिति वैसे ही थी, मैं सिर्फ वो सॉन्ग लगाती थी और बोलती थी भगवान तू कहाँ रे तू, तू कहीं तो होगा, कहीं तो है ना जिसने मुझे बनाया है। वो एक कौन है, वो एक कौन है। मैं ऐसे ही अपने मन में उदास बैठी रहती थी, शांति से बैठी रहती थी, बस मन ही नहीं करता था कुछ करने का। जिस दिन मैंने अपने मुंह से बोला, मैं कहा वो कौन है जिसने मुझे बनाया, अगले दिन ही मेरे को सुबह के टाइम एक सपना आया जिसमें मैंने जलता हुआ क्रॉस देखा।
और मैं जब सुबह उठी, ये मुझे पाँच के बजे सपना आया था, उसके बाद जब मैं सुबह उठी तो मैं इस सपने को भूल गई, क्योंकि मेरे लिए एक बहुत अजीब सा सपना था, मनहूसियत सा। मैंने कहा पता नहीं ये क्या सपना आ गया है, ये तो वो लोग हैं जिन जो मर जाते हैं, मुर्दे, उनके ऊपर लगा होता है ये क्रॉस। मैं उस सपने को भूल गई, ना ही मैंने उस सपने का जिक्र करना चाहा, जैसे और लोग करते थे उस टाइम पे। मतलब अगर कोई जो इस चीज़ के लिए मेरा तो मतलब यही था ना कि ये तो वहाँ पे लगा होता है जहाँ लोग मर जाते हैं। उसके बाद क्या हुआ, मैं इस सपने को भूल गई, क्योंकि और भी बथेरे सपने आते थे, उनमें से ये भी एक सपना आया, मैं भूल गई। उसके एक हफ्ते बाद ही मेरे फादर ने किसी एक ऐसी लड़की से बात करी जो नर्स थी, जो एक हॉस्पिटल में वर्क करती थी। तो उन्होंने सेकंड ओपिनियन के लिए मेरे मदर के लिए बात करी कि हम आपके हॉस्पिटल में दिखा देते, वो हार्ट के ही हॉस्पिटल में नर्स लगी हुई थी। तो उसने बोला मेरे फादर को कि आप ऐसा है कि आप वहाँ पर तो दिखाओ हॉस्पिटल में आकर, पर ऐसे एक चर्च लगती है, आप वहाँ पर ज़रूर आओ, वहाँ पे मतलब हर संडे चर्च होता है, तो वहाँ पे आके प्रार्थना करवाओ। तो मेरे फादर ने ऐसे आके बताया, तो हम वहाँ हॉस्पिटल में तो गए, हॉस्पिटल वालों ने तो वही बातें करी जो सेम वहाँ पे हुई, पर हम वहाँ पे हमारे मन में आया कि जहाँ हम इतनी जगहों पे जा चुके हैं, सब कुछ कर सकते, कर चुके हैं, मंदिर में, गुरुद्वारों में, हर जगह जा चुके हैं, सब कुछ हमने करके देख लिया है, तो क्यों ना ये भी ट्राई करा जाए एक। तो हमने क्या करा कि हमने जाके वहाँ पे जाके अपने लिए मतलब मम्मी के लिए प्रार्थना करवानी शुरू करी। और जैसे वो लड़की मुझे जानती भी नहीं थी, तो उस लड़की ने मेरा जैसे एक, एक बार ही मुझे मिली, उसके बाद मेरा उससे कोई वो नहीं हुआ, बस उसने हमें चर्च में छोड़ दिया, कोई ज़्यादा बात नहीं हुई। उसने मेरा नंबर लिया, उसने मेरे फ़ोन के, हम एक बार चर्च गए थे तो मुझे वहाँ पे बहुत अजीब सा लगा, क्योंकि हम लोग शांति से बैठ के ऐसे प्रार्थना करते हैं। मैं बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हूँ, जैसे मैं एमए हूँ, बीएड हूँ, तो जो ज़्यादा <laughs> जैसे पढ़ जाते हैं तो वो हर चीज़ को नाप तोल के अपने जीवन में लेते हैं। तो मेरे को लगा कि ये कैसा है, हम लोग तो शांति से प्रार्थना करते हैं, यहाँ पे इतना शोर शराबा हो रहा है, ये कैसी प्रार्थना हो रही है। तो मुझे पहले दिन तो कुछ भी वहाँ पर समझ नहीं आया, पर वहाँ पे क्या कहते हैं, ये बात मैंने उस लड़की के मुंह से सुनी थी जब वो हमें चर्च लेकर गई, कहती है हमारा खुदा जिंदा खुदा है, ये बात करता है। ठीक है, मैंने सोचा अगर ये बात करता है तो वो उनके वहाँ पे पास्टर थे, वो प्रॉफ-, प्रॉफिट थे, तो वो क्या कहते हैं भविष्यवाणी कर रहे थे। तो उस लड़की को ने बोला कि यहाँ पे सब लोगों के लिए भविष्यवाणी मतलब भविष्यवाणी बताई जाती है। तो मैंने बोला, मैं कहा ठीक है। तो वहाँ पे इतनी भीड़ थी, तो भीड़ के किसी कॉर्नर में हमें जाके थोड़ी सी जगह मिली, मैं, मेरे ब्रदर को और मदर को और मेरे हस्बैंड को। तो मैंने बोला, मैं कहा परमेश्वर अगर तू, उस टाइम तो भगवान मैं बोलती थी, मैं कहती अगर भगवान तो सच में जीवित है, तेरा जैसे ये लड़की जो हमें यहाँ पर लेकर आई है, ये कहती है कि तू बात करता है, अगर तू बात करता है तो मतलब मुझ में या मेरे भाई या मेरी फैमिली में से किसी को आगे बुला ले। अभी ये पास्टर जो प्रार्थना कर रहे थे वहाँ पे ना, तो क्योंकि वहाँ पे कई लोग थे ऐसे जो छः छः सात सात आठ आठ महीने से आ रहे थे, पर किसी की बारी एक भी बारी नहीं आई थी। तो मैं ते मैं प्रभु को जानना चाहती थी कि वो कौन सा भगवान है जो मेरी मम्मी को ठीक कर सकता है, मेरे जीवन की परेशानियों को दूर कर सकता है। तो जैसे ही मैंने ये बोला अपने मन के अंदर, उसी टाइम दस मैंने सिर्फ ये बोला, मैं कहा सब कहते हैं, वो लड़की जो मुझे लेकर आई है कि तू बात करता है तू जीवित है। मैं कहा अगर तू जीवित है तो मुझे आगे बुला, तू मेरी आवाज़ को सुन, नहीं तो मैं यहाँ से जा रही हूँ, मुझे यहाँ पे ये चीज़ें नहीं ठीक लग रही जो हो रहा है। जैसे ही मैंने ये बोला तो पास्टर जी ने बोला कि वो कॉर्नर में लड़की जो खड़ी है ग्रीन कोट में, वो बिल्कुल सामने आ जाए स्टेज पे। तो मुझे बड़ी हैरानी हुई, मैं पहले तो वो, वो किसी और फैमिली के मेंबर को नहीं बुलाया, पास्टर ने सीधा मुझे बुला लिया, क्योंकि ये बात तो मेरे और परमेश्वर के बीच में हुई थी, मेरे और परमेश्वर के मन की बात थी। तो जैसे ही मुझे उन्होंने आगे बुलाया तो उन्होंने मेरे जीवन की बहुत सी बातें ऐसी मेरी भविष्यवाणी करी, मेरे लिए बताई जो आगे पूरी हुई। तो वहाँ से मेरा सा ऐसा नहीं है कि ये कहने से मेरा विश्वास एकदम बन गया, वहाँ से मेरा थोड़ा सा विश्वास हल्का सा बना, मुझे लगा कि नहीं कुछ तो है यहाँ पे, कुछ मतलब ये बात हो रही है। पर फिर भी मैंने उस चीज़ को इतना वो नहीं लगा, मैंने लगा ऐसे ही बुला लिया होगा कि हम आए हैं तो बुला लिया, मतलब मैंने उस चीज़ को सीरियसली नहीं लिया कि हाँ सच में परमेश्वर ने मेरी बात को, मेरी आवाज़ को सुना है। तो मैंने उसको इग्नोर कर दिया, मैंने कहा ऐसे ही है, मन का वहम है। मैंने सोचा ये वो बुला लिया चला लिया, होगी भविष्यवाणी, देखेंगे कब क्या पूरा होता है, ऐसे तो बहुत बोलते हैं, बहुत देखे हैं। तो क्या कहते, फिर उसके बाद क्या हुआ, एक हफ्ते का गया था, संडे के दिन हम गए थे। तो उस एक हफ्ते के बीच में ही उस लड़की ने मुझे एक वीडियो भेजी। उस वीडियो में एक लड़की testimony दे रही थी। वो लड़की testimony क्या दे रही थी कि एक वो भी अपनी इस दुनिया के बनाने वाले को खोज रही थी कि कौन है। उसने सारे हिंदू के, सारे मुस्लिम के, सारे सिख के, सारे मतलब जो भी चीज़ें, सारे देवी देवताओं का, सारे भगवानों का नाम लिया और बोला कि वो कौन है जो इस दुनिया को बनाने वाला, आप में से जो भी है मुझ पर अपने आप को प्रकट करो। और उसने अपनी गवाही में ये बता रही कि जैसे ही मैंने ये बोला तो बोलने के बाद आंखें मैंने बंद करके मैं थोड़ा सा लेटी तो मुझे जलता हुआ क्रॉस दिखा। जैसे ही ये वीडियो मैंने देखी मैं वहीं पे चुप रह गई और मैंने कहा ये तो मेरे साथ भी हुआ है, क्योंकि मैंने भी प्रभु को खोजा और जैसे ही मतलब वो लड़की ने खोजा उसको जलता हुआ क्रॉस दिखा, मुझे दिखा। और वो लड़की आगे से क्या गवाही दे रही थी कि मुझे जलता हुआ क्रॉस दिखा और उसके बाद मेरी आंखें एकदम खुल गई। और उसके दो चार दिन में ही उसकी किसी क्रिश्चियन फ्रेंड ने जो कई सालों पहले उसकी क्लासमेट थी उसे फ़ोन करा और प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताया और वो चर्च जाना शुरू हो गई। ऐसे उसने परमेश्वर के बारे में जान लिया। तो यहाँ से मुझे लगा कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पर स्पेशल है।
वहाँ से मेरा माइंड हुआ, मैं कहा नहीं, कुछ तो है यहाँ पे, कुछ तो ऐसा है जो जानना चाहिए मुझे कि हाँ, कि सच में मुझे आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि मैं बहुत क्रिटिकल थी, मैं कोई भी चीज़ों को अपनी लाइफ में ऐसे ले ही नहीं सकती। तो मुझे लगा कि नहीं, ये फिर वो एक चीज़ हो गई क्लियर। उसके बाद क्या हुआ कि मैंने ये जो सपना आया, मैंने उस चीज़ को हो गया, मैं कहा नहीं, अब मैं थोड़ा सा और यीशु मसीह के बारे में जानूंगी कि कौन है यीशु मसीह। तो क्या कहते हैं, उसके बाद में ये हो गया। उसने मुझे एक bible भी दी थी, नया नियम, छोटी सी उस टाइम पे नया नियम, उसने कहा कि ये पढ़ो, इसमें से परमेश्वर आपसे बात करते हैं। तो वह मैंने पढ़ना शुरू करा। उसके बाद क्या हुआ, मुझे मतलब एक सपना आया। जैसे मुझे अपने मदर की बहुत टेंशन थी कि मेरे मम्मी पता नहीं कौन ठीक करेगा मेरे मम्मा को, कौन बचाएगा, डॉक्टर ने भी जवाब दे दिया, ऑपरेशन होगा, ये वो, ऐसे बहुत सी चीज़ें, पंडितों ने भी बोल दिया, सब कुछ मतलब गलत मलत जितना कुछ होता है, और मेरी अपनी लाइफ की कौन है जो मुझे छुटकारा देगा। तो उसके बाद क्या हुआ, मैं अपनी मम्मी के घर ही गई हुई थी क्योंकि मैं उन्हीं के साथ ही गई थी। तो वो चर्च रात के डेढ़ दो बजे ख़त्म हुआ था, तो मुझे उधर ही रहना पड़ना था। तो उसके बाद क्या हुआ, अगले दिन मैंने ना bible खोल के पढ़ना शुरू करना था। तो जिस दिन हम चर्च से संडे रात को आए थे, मुझे अगले दिन सपना आया। सपने में मुझे दिखा, क्या कहते हैं कि जैसे ही हम सोए, अगले दिन मुझे सपने में दिखा कि मेरी जो मम्मी है वो एक ऐसे नौवें फ्लोर पे, जैसे जो शोरूम्स होते हैं, नौवें फ्लोर पे ऐसे उनका एक मंदिर है। तो हम वो वाली सीढ़ियाँ जिस पे पेंटर <laughs> पेंट करते हैं, उस सीढ़ियों पे चढ़ के मैं अपनी मम्मी को और मैं, हम उस मंदिर पे गए हैं नौवें फ्लोर के पूजा करने के लिए, मतलब उस सीढ़ियों को चढ़ चढ़ के ऊपर गए हैं। अजीब सा सपना था। तो हमने वहाँ पे जाके ऊपर चढ़ते हैं नौवें फ्लोर पे जाके, तो हम क्या देखते हैं कि प्रार्थना करने के लिए जाते हैं। तो मैं जैसे मैं शिव की पूजा करती थी, शिवलिंग की पूजा करते थे, जैसे शिव जी हमारे इष्ट थे उस टाइम। तो हमने देखा वहाँ पे सब देवी देवता है, पर वहाँ पर शिवलिंग ही नहीं है। तो मैं बहुत ज़्यादा, मैंने जब ये सपने में देखा तो मैंने बड़ा सोचा कि शिवलिंग ही नहीं है यहाँ पे, सारे देवी देवता, हमारा इष्ट ही नहीं है। तो हमने मत्था नहीं टेका, हम बाहर आ गए।